Hello friends, welcome to my YouTube channel A one study area. Friends, आज हम देखेंगे GK GS के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल होगा और सिलेक्टेड क्वेश्चन है। साथ साथ बीएड के एग्ज़ाम के लेकर के भी काफ़ी इम्पोर्टेंट यानी वीवीआई क्वेश्चन है। तो आप जो है इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आप तक पहुंच सके। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि महाराष्ट्र में स्थित अजंता में चट्टानों को काटकर बनाए गए गुफा स्मारक किस धर्म के हैं? ऑप्शन ए है सिख धर्म, ऑप्शन बी है बौद्ध धर्म, ऑप्शन सी है ईसाई धर्म और ऑप्शन डी है हिंदू धर्म। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका option number B. Option number B हो जाएगा, यानी कि बौद्ध धर्म। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइना नेहवाल को प्राप्त सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार जो है, सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है वो कौन सा है? ऑप्शन ए में है पद्मश्री, ऑप्शन बी में है पद्म भूषण, ऑप्शन सी है पद्म विभूषण और ऑप्शन डी है भारत रत्न। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का answer, option number B Padma Vibhushan. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव मूत्र का पीला रंग डैश की वजह से होता है। ऑप्शन ए पीत पीत नमक, option B cholesterol, option C lymph, option D urochrome. तो सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन नंबर डी यूरोक्रोम। ठीक है, यूरोक्रोम के कारण जो है वो मूत्र का रंग जो है वो पीला होता है, हल्का पीला होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधों का शिथिल होना डैश की वजह से होता है। ऑप्शन ए प्रकाश संश्लेषण, ऑप्शन बी वाष्पोत्सर्जन, ऑप्शन सी अवशोषण और ऑप्शन डी श्वसन। तो पौधे का शिथिलन जो है वो आपका ऑप्शन नंबर जो है यानी कि वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, वाष्पोत्सर्जन का परिणाम है और पौधा का जो कोशिका है उसमें मौजूद जल वाष्पोत्सर्जन के कारण ही शिथिलन जो है होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, वाष्पोत्सर्जन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बोविरी ओविस डैश का वैज्ञानिक नाम है। ऑप्शन ए बकरी, ऑप्शन बी गाय, ऑप्शन सी भैंस, ऑप्शन डी भेड़। तो बोवरी ओविस जो है वो आपका भैंस का, ठीक है, भैंस का वैज्ञानिक नाम है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चश्मे बनाने में किस कांच का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन ए क्रुक्स कांच, ऑप्शन बी पोटास कांच, ऑप्शन सी जेना कांच, ऑप्शन डी सोडा कांच। तो चश्मे बनाने में जो है वो आपका क्रुक्स कांच का यूज किया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। चलिए, और ये क्रुक्स कांच में जो है वो सीरियम ऑक्साइड और सिलिका, ये दोनों का क्या होता है मिश्रण, सीरियम और सीरियम ऑक्साइड और सिरका का जो है ये क्रुक्स कांच जो है वो उसका मिश्रण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेरियम को आदर्श गैस का इलेक्ट्रॉन विन्यास प्राप्त करने के लिए डैश इलेक्ट्रॉनों को खोना होता है। ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number B. Option number क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है। बेरियम जो है वो उसका संकेत होता है बी ए, बेरियम का संकेत होता है बी ए, और परमाणु संख्या जो है वो छप्पन है, फिफ्टी सिक्स, ठीक है। और इस यह जो है वो दो इलेक्ट्रॉन को क्या करता है, इसको खोना होता है, यानी त्याग करना पड़ता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। गणन करने के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? Option A Charles Faraday, option B Michael Jonathan, option C Charles Babbage, option D Douglas Well, Douglas Douglas Well, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, चार्ल्स बैबेज, ठीक है। कंप्यूटर का जो जनक है वो चार्ल्स बैबेज को कहा जाता है, और उन्नीसवीं यानी इसका कंप्यूटर के क्षेत्र में जो विकास जो है वो उन्नीसवीं शताब्दी में चार्ल्स बैबेज द्वारा ही क्या किया गया था, शुरुआत किया गया था, और इसीलिए इनको कंप्यूटर का जनक भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तेलुगु डैश की शासकीय भाषा है। Option A Andhra Pradesh, option B Arunachal Pradesh, option C Assam, option D Bihar. तो तेलुगु जो है वो आपका जो भाषा है वो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों राज्य का जो है वो शासकीय भाषा है तेलुगु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण रोजगार का स्तर वह होता है जिस पर कोई प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी नहीं है या कोई आवर्ती बेरोजगारी नहीं है। ऑप्शन सी कोई संरचनात्मक बेरोजगारी नहीं है। ऑप्शन डी कोई बेरोजगारी नहीं है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा पूर्ण रोजगार का स्तर, पूर्ण रोजगार का स्तर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन हो जाएगा? बी होगा, कोई आवर्ती बेरोजगार नहीं, पूर्ण रोजगार का स्तर। पूर्ण रोजगार का स्तर वह होता है जिस पर कोई आवर्ती बेरोजगार नहीं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पौधे भोजन का निर्माण करने के लिए निम्नलिखित में से किसके ऊर्ज, किससे ऊर्जा प्राप्त करता है? ऑप्शन ए प्रकाश संश्लेषण, option B bacteria, option C कवक, ऑप्शन डी सूर्य प्रकाश। तो पौधे जो है वो भोजन बनाने के लिए जो है वो पृथ्वी से जल और खनिज लवण, हवा से सी ओ टू और सूर्य से सूर्य प्रकाश लेकर के अपने पत्ती में जो है वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा भोजन का निर्माण करते हैं। तो इस सवाल का जो सही जवाब होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। लेकिन इसमें कहा जा रहा है ऊर्जा, सॉरी ऊर्जा पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है क्या? ऊर्जा पूछा जा रहा है कि ऊर्जा कहाँ से प्राप्त करते हैं। तो क्रिया प्रकाश संश्लेषण तो यानी कि भोजन बनाने की क्रिया हो गई, लेकिन यहाँ पूछा गया है कि ऊर्जा किससे प्राप्त करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ठीक है, ऊर्जा की बात की गई है तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका सही आंसर कि किससे ऊर्जा प्राप्त करते हैं, तो ऊर्जा जो है वो सूर्य प्रकाश से प्राप्त करते हैं, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुंदरवन टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल। तो सुंदरवन टाइगर जो है वो आपका सुंदरवन टाइगर रिजर्व सुंदरवन के राष्ट्रीय उद्यान है और सुंदरवन, सुंदरवन वन्य जीव आरंभ जो है वो उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी से टाइगर रिजर्व के रूप में अधिसूचित है। और उसके बाद रॉयल बंगाल टाइगर, यह जो है मैंग्रोव वन क्षेत्र है पश्चिम बंगाल में गंगा नदी के द्वारा, पश्चिम बंगाल में गंगा नदी के द्वारा निर्मित विशाल सुंदरबन डेल्टा जो है का यह एक हिस्सा है। सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान को यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ सतासी में जो है इसको विश्व प्रकृति विरासत स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया था। कब? उन्नीस सौ सतासी में।
मूल्यवर्धित कर को किस पर लागू किया जाता है? मूल्य, आयतन, उत्पादन या निर्यात? तो मूल्यवर्धित कर जो होता है वो लगाया जाता है आपका मूल्य पर, ठीक है। किस पर लगाया जाता है? मूल्य पर लगाया जाता है। यह जो है मूल्यवर्धित कर वह कर होता है जो आर्थिक लेन देन, ठीक है, आर्थिक लेन देन या संपत्ति के मूल्य पर के आधार पर निर्धारित होता है। आर्थिक लेन लेन देन और संपत्ति, ठीक है, उसके आधार पर जो है वो निर्धारित होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की परिधि लगभग कितनी है? ऑप्शन ए चालीस हज़ार, ऑप्शन बी साठ हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन सी अस्सी हज़ार किलोमीटर, ऑप्शन डी एक लाख किलोमीटर। तो लगभग पूछा गया है, तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि पृथ्वी की ध्रुवीय परिधि जो है चालीस हज़ार आठ किलोमीटर है और विश्व विषुवतीय विषुवत रेखीय परिधि जो है वो चालीस हज़ार पचहत्तर है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका चालीस हज़ार, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा, ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आकार के संदर्भ में मंगल का मंगल का हमारे सौर मंडल में कैवां स्थान है? ऑप्शन ए पांचवा, छठा, सातवां या आठवां। तो आकार के दृष्टि से मंगल को जो है सातवां, मंगल को जो है वो आपका मतलब सातवां स्थान है। बुध के अलावे सौरमंडल के अन्य सभी जो ग्रह है वो मंगल के आकार से क्या है? छोटा है। मंगल के आकार में क्या है वो छोटा है, यानी कि ये जो है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी सातवां नंबर पर जो है वो आता है, तो आकार के दृष्टि से, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के इतिहास में किसके शासनकाल को भारत का स्वर्ण स्वर्णिम युगराज कहा जाता है? ऑप्शन ए मुगल साम्राज्य, ऑप्शन बी मराठा साम्राज्य, ऑप्शन सी गुप्त साम्राज्य, ऑप्शन डी मौर्य साम्राज्य। तो स्वर्णिम युग किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो इसका सही आंसर जो है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी गुप्त साम्राज्य। कौन सा साम्राज्य? गुप्त साम्राज्य, ठीक है। ये समृद्ध साम्राज्य थे और के चलते जो है साम्राज्य के शासन जो है भारतीय इतिहास में ये स्वर्णिम युग के नाम से यानी कि को कहा जाता है, संज्ञा दी गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
जापान पर गिराए गए परमाणु बमों के नाम क्या थे? ऑप्शन ए है लिटिल बॉय और फैट मैन, ऑप्शन बी है लिटिल मैन और फैट बॉय, ऑप्शन सी है लिटिल गर्ल और फैट वुमेन, ऑप्शन डी है लिटिल वुमेन और फैट गर्ल। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number A, option number A हो जाएगा लिटिल बॉय और फैट मैन। ये जो है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा जो है वो 6 अगस्त 1945, 6 अगस्त, ठीक है, 1945, 6 अगस्त 1945 को जो है जापान के हीरो हिरोशिमा पर जो है लिटिल बॉय यानी कि यूरेनियम 235 और 9 अगस्त 1945 को जो है नागासाकी पर फैटमैन प्लूटोनियम दो सौ तिरानवे नामक बम जो है वो गिराया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लूटो की खोज किसने की? Option A Jim Maxwell, option B Tim Hinman, option C Mine Caterbury, option D Clyde Tombaugh. तो प्लूटो का खोज जो है वो आपका क्लाइड टेम्बो, प्लूटो का खोज किसने किया? क्लाइड टेम्बो, और ये किया 1930 ईस्वी में। कब किया? 1930 ईस्वी में, ठीक है, 1930 में किया ये खोज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच का बल डैश होता है। ऑप्शन ए उनकी द्रव्यमान के गुणज के समानुपाती, ऑप्शन बी उनके बीच की दूरी के समानुपाती, ऑप्शन सी उनकी त्रिज्याओं के गुणज के समानुपाती, ऑप्शन डी बलों के गुणज के समानुपाती। तो न्यूटन का जो नियम है उससे ये है कि उनकी द्रव्यमान के गुणज के समानुपाती, यानी जब दो वस्तुओं के बीच का जो बल है वो आपका उनके द्रव्यमान के गुणज के समानुपाती होता है। तो ऑप्शन नंबर जो है वो ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हम्पी में स्थित स्मारकों का समूह एक महत्वपूर्ण डैश केंद्र है, इस्लाम, हिंदू, सिख और ईसाई। तो हम्पी जो है वो आपका कर्नाटक में है, ठीक है, कर्नाटक विजयनगर साम्राज्य जो चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी के समय का है। तो ये जो है आपका ध्वंस ध्वंसावशेषों के लिए प्रसिद्ध है। और यहाँ जो है तुंगभद्रा नदी, ये जो है तुंगभद्रा नदी के किनारे अवस्थित है। और यहाँ जो है विरूपाक्ष मंदिर और विट्ठल मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर और विठल मंदिर के अवशेष है, ठीक है। और ये अवशेष जो है हिंदू धर्म से संबंधित है, अवशेष जो है वो हिंदू धर्म से संबंधित है। मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? ऑप्शन ए है Atal Bihari Vajpayee, option B Lal Bahadur Shastri, option C C K Naidu, option D Mihir Sen. तो मरणोपरांत जो है यानी मरने के बाद, मरने के बाद भारत रत्न से जो सम्मानित व्यक्ति हैं वो है आपका Lal Bahadur Shastri. Option number B हो जाएगा इसका सही आंसर, लाल बहादुर शास्त्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका स्राव जिगर से होता है? जिगर यानी कि लीवर, लीवर यानी कि यकृत, ठीक है, लीवर यानी कि यकृत। तो ऑप्शन ए है ग्लूकोज, ऑप्शन बी है आयोडीन, ऑप्शन सी है कॉर्टिसोल, ऑप्शन डी है पित्त, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका option number D, option number D, ठीक है। यानी कि आपका मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि जो है वो जिगर द्वारा पीत का स्रावित होता है और यह पीत जो है वो आंत में उपस्थित एंजाइमों की क्रिया को तेज कर देता है, ठीक है। चलिए <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन, फर्न्स पौधे के किस भाग में आते हैं? जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, थैलोफाइटा या टेरिडोफाइटा। तो फर्न्स जो है वो आपका आ जाएंगे आपका टेरिडोफाइटा में। किस में आ जाएंगे? टेरिडोफाइटा में, ठीक है। फर्न जो है वो कहाँ, किस में आएंगे? टेरिडोफाइटा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंटीबायोटिक का आविष्कार, एंटीबायोटिक का आविष्कार किसने किया था? Option A Joseph Lister, option B William Harvey, option C Robert Koch, option D Alexander Fleming. तो एंटीबायोटिक का आविष्कार जो है वो किए थे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। कौन किए थे? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है। ये जो है स्कॉटिश जीव विज्ञानी, ठीक है, स्कॉटिश जीव विज्ञानी, फार्माकोलॉजिस्ट एवं वनस्पति शास्त्री थे। कौन? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। इन्होंने 1928 ईस्वी में जो है पहले एंटीबायोटिक पेनिसिलिन नामक पेनिसिलिन का जो है पेनिसिलिन का आविष्कार किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मिथेनॉल का रासायनिक सूत्र है option A C two H five O H, option B C three O H का whole two, option C C H three O H, option D C H four O H. तो मेथेन का सूत्र होता है, सॉरी मेथेनॉल का सूत्र क्या हो जाएगा? तो मेथेनॉल का सूत्र होता है आपका C H three O H. C H three O H कौन है? Option number C, C H three O H option number C हो जाएगा मेथेनॉल का सूत्र। मेथेनॉल या मिथाइल अल्कोहल, ठीक है, मेथेनॉल, ठीक है, इसी का सूत्र हो जाएगा।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु बंध क्यों बनते हैं? ऑप्शन ए स्थिति ऊर्जा को घटने और स्थिरता को प्राप्त करने के लिए, ऑप्शन बी परमाणु बनने के लिए, ऑप्शन सी स्थिति ऊर्जा को बढ़ाने के लिए, स्थिरता खोने के लिए, और ऑप्शन डी स्थिति ऊर्जा को बढ़ाने और स्थिरता प्राप्त करने के लिए। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर जो है वो ए, ए इसका सही होगा। परमाणु बंध क्यों बनाते हैं? इसलिए कि स्थिति ऊर्जा को, मतलब स्थिति ऊर्जा घटाने और स्थिरता को प्राप्त करने के लिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक डॉक्यूमेंट की एक तरीके से व्याख्या करने के लिए एक व्याकरण जो वाक्य रचना के कारण टेक्स्ट के अलावा पहचाना जाता है, जैसे H T M L. H T M L क्या है ये बताना है। तो एच टी एम एल जो है वो आपका हो जाएगा क्या, ऑप्शन ए में दिया हुआ है कमांड लैंग्वेज, ऑप्शन बी है मशीन लैंग्वेज, ऑप्शन सी है मार्कअप लैंग्वेज और ऑप्शन डी है स्टाइल शीट लैंग्वेज। तो इसका सही ऑप्शन जो ऑप्शन है ना वो हो जाएगा आपका C, markup language, markup language. ठीक है, इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गौर नृत्य डैश का एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, झारखंड, उत्तराखंड। तो गौर नृत्य जो है वो आपका छत्तीसगढ़ का है। कहाँ का है? छत्तीसगढ़। और ये बस्ते जिले, बस्ते जिले का नो लोक नृत्य है। और यहाँ जो जब विवाह उत्सव होता है, विवाह, उसमें ये विशेष रूप से होता है। ठीक है, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औद्योगिक पुनर्गठन से उत्पन्न हुए बेरोजगारी आमतौर पर आपूर्ति या मांग में उतार चढ़ाव की बजाय प्रौद्योगिकी परिवर्तन के कारण होती है, उसे कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है संरचनात्मक बेरोजगारी, ऑप्शन बी में प्रतिरोधात्मक बेरोजगारी, मौसमी बेरोजगारी और चक्रीय बेरोजगारी। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस प्रकार के पानी अशुद्धियों से पूर्णतः मुक्त माना जाता है? खनिज जल, आसूत जल, झरने का पानी, उबला हुआ पानी। तो सबसे शुद्ध जो माना जाता है उसको आसूत जल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आसूत जल। ठीक है, जिसको डिस्टिल वाटर कहते हैं। इसमें जो है वो अशुद्धि नहीं रहती है और बाकी जो है, बाकी जो जल है उसमें अशुद्धि होती है।
मिल्बेसाइसिन का डैश के उन्मूलन में प्रयोग किया जाता है। कृषि कवक, कृषि कीटक, कृषि शाक, कृषि निराना। तो ये मिल्बेसाइसिस जो है इसका यूज जो हम लोग करते हैं, ये मिल्बेसाइसिन उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में अन्वेषित एक एंटी, एंटी क्या है, पैरासाइटिक एजेंट है, जो क्या करता है, पौधे में उत्पन्न परजीवी कीट जैसे वर्म, टिक्स, ठीक है, उसके बाद फ्लीज, ये सब के विरुद्ध जो है उसके लिए ये कारगर माना जाता है, ठीक है, मिल्बेसाइसिन। तो इसका सही ऑप्शन जो है यानी सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, कृषि कीटक है, कृषि कीटक है, ठीक है, कृषि कीटक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उन प्रथम महिला का नाम बताइए जो भारत के किसी राज्य के उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश थी। Option A Kumari Meera, option B Leela Seth, option C Anju George, option D Purvi Joshi. तो वो भारत के किसी राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा आपका option number B Leela Seth, ठीक है, लीला सेठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा इसका सही आंसर, लीला सेठ। ये जो है हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश पद पर थे। और ये कब ये थे? 5 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बिरानवे तक रहे थे इस पद पर, ठीक है। लीला सेठ कौन सा राज्य? तो हिमाचल प्रदेश और उच्च न्यायालय, हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय। और कब से कब? तो 5 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे से 20 अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे तक थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से सबसे बड़ा, सबसे सॉरी इनमें से सब सबसे ठंडा ग्रह कौन सा है? यूरेनस, शुक्र, वरुण, बृहस्पति। तो सबसे ठंडा, तो सबसे ठंडा जो ग्रह होगा वो हो जाएगा वरुण, क्योंकि दूर के हिसाब से देखा जाए तो दूर पर ये है तो आपका वरुण हो जाएगा सबसे ठंडा ग्रह, ठीक है। सौरमंडल में सूर्य से सर्वाधिक दूर पर स्थित है वरुण, इसीलिए ये ठंडा होगा। ऑस्ट-, ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? तो ऑस्ट्रिया की राजधानी हो जाएगी क्या? वियना। ऑस्ट्रिया की राजधानी क्या है? वियना है। और उसके बाद आपका ब्यून्स, ब्यून्स आर्ट्स जो है ये कहाँ की राजधानी है? तो ब्यून्स आर्ट्स जो हो जाएगी आपकी राजधानी जो है ये, ये क्या बोलते हैं, अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना की राजधानी है। उसके बाद इटली की राजधानी हो गया रोम, इटली की राजधानी रोम हो गया। और आयरलैंड की राजधानी हो गया डबलिन, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य डैश में पैदा हुए थे, कब पैदा हुए थे? ऑप्शन ए तीन सौ चालीस ईस्वी पूर्व, ऑप्शन बी पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व, ऑप्शन सी एक सौ नवासी ईसा पूर्व, ऑप्शन डी निन्यानवे ईसा पूर्व। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो तीन सौ चालीस, तीन सौ चालीस, हाँ तीन सौ चालीस ईसा पूर्व। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म है तीन सौ चालीस ईसा पूर्व में हुआ था और कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में। और उनकी मृत्यु जो है वो कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में हुई थी। जन्म हुआ तीन सौ चालीस और मृत्यु जो है वो दो सौ अंठानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जहांगीर किस वंश का शासक था? नंद, हर्यक, मौर्य या मुगल? तो जहांगीर जो है वो मुगल वंश का शासक था और वो महान मुगल सम्राट अकबर का पुत्र, ठीक है, और उत्तराधिकारी भी था। और पांचवें मुगल बादशाह जो है शाहजहाँ का पिता, ठीक है। और ये सब जो है बाकी सब जो है वो सब हिंदू धर्म, ठीक है, हिंदू राजवंशों सबके नाम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, इस सिद्धांत को पेश करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? Albert Einstein, Galileo, Copernicus, Newton. तो जैसा कि आप जानते भी होइएगा कि कॉपरनिकस इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। कॉपरनिकस जो है वो सही जवाब होगा। ये भूगोल यानी कि प्रसिद्ध भूगोलवेत्ता, ठीक है, कॉपरनिकस। और सबसे पहले इन्होंने बताया था कि सूर्य के केंद्र में जो है, सबसे पहले बताया कि सूर्य के केंद्र में है, सूर्य केंद्र में है और पृथ्वी समेत जितने भी ग्रह है उनके चारों तरफ क्या करते हैं? घूमते हैं। क्या करते हैं? घूमते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक घूर्णन वस्तु पर हर बिंदु पर एक समान होता है, यानी एक घूर्णन कर रही वो वस्तु तो हमेशा उसका क्या समान रहेगा? रेखीय वेग, रेखीय गति, कोणीय टॉर्क या कोणीय वेग। तो घूर्णन कर रही है तो उसका जो है कोणीय वेग, ठीक है, कोणीय वेग जो है हर बिंदु पर एक समान होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।